हमारे राजेस्तान के उद्यपूर जिल्ले की कैलास्पुरी ग्राव बंचायत जिसका चोटा सा गाव शेला गुडा जहाँ पर पानी को लेकर सभी गाव वालों को परिशाने का सामना करना पड़ता है क्यूंकि जिस सेड़ पंप से वह पानी लेके आता है उस सेड़ पंप से नारू रोग जिस कीड़े निकलते हैं जिस कारण उन्हें बार-बार होना पड़ता है में कणि सम्ञी सावेरी प необходимо के बहुत पानि खराब आ राए यह पर दुछी चोटे बिमार हो रहे हैं इस पानी से हो चीनोय दूर है इसमें कचराहाता है बहुत गंदा-गंदा कचराहता है बहुत जडल्या crushing उते हैं इसमें कीडियात एा कितने सालों से परेशान ही हो रही है? शालों से देख रहे हैं, ऐसा ही पानी आता है। कई बार हम पंचायत में भी शिकायद कर चुके हैं, लेकिन हमारा समाधान नहीं हुआ। मैंने यहां जाकर इस हमेशा पर एक वीडियो बनाया, वल समुदाय के लोगों के साथ में एक मिटिंग रखी। इस मिटिंग ने हमारे दुआरा एक पत्त तियार किया गया, वह साथ यसाथ ओनलाइन पॉडल पर शिकायद भी दरवच करवाए गई। आसा ग्रामिन शेतर से मेरे ग्राम पंचायद है गलाशपुरी, जिला उदेपूर, जल विबाग के अधिकारे भी वहां पर आ गए और हमारी समिशा पर बाचित की। साथ ही हमारे साथ गाओं में चल कर पानी की जाजबी की, वह मेरी एक वीडियो भी उनको दिखाए गई। में केराशपुरी ग्राम पंचायद में जाकर सरपन साप को एक लिखित पत्र दिया, वह इस समिशा पर बाचित की। तब जाकर पंचायद वालों ने पानी की मसीन एवं पाइपलाइन उनके दुवरा दिया गया। निजात पाने के लिए करावारी ग्राम में पंचायद में पंचायद में पहुंचा दिया जाएगा। पंचायद में बात की आप कमलेंट लिखाई थी पानी की सूइद हो गए थी सब को बेला किया, इकटा किया, सुटिंग की। अब हमारे को पानी से प्रेसानी से मुक्ती मिल रही है तो अब हम घर तक स्वस्त पानी पिस गेंगे साथ। इस संबुदाय के लोगों के यहां पर बदलाव आने से मुझे बड़ी खुशी मिली। क्योंकि यह लोग 6 साल से इस समिश्या से परेशान हो रहे थे। और मुझे आगे भी काम करने के प्रेणा मिली। इससे मैं आगे जाके भी इसी समिश्या पर बदलाव ला सकूंगा। मैं चंबू राष्ट दवर केला सुरी पंचाइज से इंडिया अनट के लिए।